नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel electrocare पे आपका स्वागत है। आज की जो मैं डिश लेके आया हूँ ये है आप माइक्रोवेव के अंदर baking fish and roasted fish. तो आज हम सीखेंगे माइक्रोवेव के अंदर आप फ़िश कैसे बनाते हो, बेक करते हो और रोस्ट करते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो माइक्रोवेव है उसको हमने कन्वेक्शन मोड पे 200 डिग्री सेल्सियस पे प्री हीट करना है। ये 200 पे किया और स्टार्ट कर दिया। 30 मिनट का टाइम शो कर रहा है, लेकिन ये चार या पाँच मिनट में प्री हीट हो जाएगा। चलिए तब तक हम लोग अपना तवा रेडी करते हैं। जो मैंने बेकिंग तवा लिया, इसके ऊपर आधा चम्मच मैंने सिर्फ ऑयल डाला, आप देख सकते हो। और इसको ब्रश के साथ आपने अच्छी तरह से तवा को जो है वो ग्रीस कर देना, ताकि जो फ़िश है वो इसके साथ चिपके ना। तो जो मैंने फ़िश तैयार किया इसकी, इसमें मैंने कुछ भी नहीं लगाया, ना कोई मैदा ना कोई बेसन, सिर्फ घर पे जो नॉर्मल मसाले होते हैं वही लगाए हैं। आधा किलो फ़िश ली थी मैंने, उसमें मैंने नमक, हरी मिर्च और हरी मिर्च की जो पेस्ट होती है वो डाली है, और साथ में इसमें अदरक की पेस्ट और लहसुन की पेस्ट डाली है, एक एक चम्मच टेस्ट के लिए। आपको आप, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो। और कुछ नहीं इसको लगाया, थोड़ा सा कलर चेंज करने के लिए हल्दी डाली है साथ में। तो देखिए आप, इसकी जो पेस्ट है वो भी काफ़ी अच्छी बनी हुई थी और कलर भी अच्छा लग रहा है। तो चलिए ये हमारा तवा जो तैयार हो गया है, तो अब हम शुरू करेंगे, माइक्रोवेव के अंदर रखेंगे। आपने हायर स्टैंड लेना, हायर स्टैंड के ऊपर इस तवे को लगाना है ताकि जो इसकी हाइट हो जाए थोड़ी और जो हीटिंग है वो प्रॉपर डल सके। अब हमने इसको करना है बेक। तो बेकिंग जो होती है वो आपकी कन्वेक्शन पे होगी। कन्वेक्शन को अपने 200 डिग्री सेल्सियस पे सेलेक्ट करना दोबारा, और 10 मिनट के लिए हमने स्टार्ट करना है इसको। ये हमने कर दिया स्टार्ट। तो सबसे पहले हम बेक करेंगे इसको, मतलब कि कन्वेक्शन मोड में। उसके बाद हम इसको रोस्ट करेंगे थोड़ा सा इसका कलर चेंज करने के लिए ग्रिल के अंदर। तो चलिए हमारे 10 मिनट ये कंप्लीट हो गए हैं। चेक करते हैं कि हमारी फ़िश कैसे बनी है। वैसे तो फ़िश हमारी तैयार हो गई होगी, आप चेक कर, कर लोगे। बिल्कुल सॉफ्ट होती है क्योंकि फ़िश को इतना टाइम नहीं लगता, 10 या 15 मिनट में जो फ़िश है वो रेडी हो जाती है। काफ़ी गर्म होता है तवा और माइक्रोवेव की बॉडी भी काफ़ी गर्म होती है, तो बड़े ही ध्यान से आपने इसको निकालना है। मेरे पास एक्चुअली ग्लव्स नहीं मिला मेरे को, तो मैंने टिश्यू पेपर के साथ ही बाहर निकाल दिया, क्योंकि हम लोग तो डेली यही काम करते हैं ऐसे। तो आप इसका, इस चीज़ का ध्यान रखना आप। और आप देखिए फ़िश का कलर भी चेंज हो गया बिल्कुल, और बिल्कुल सॉफ्ट है। सिर्फ इसने थोड़ा सा पानी छोड़ दिया है, बिकॉज़ मैंने इसको मैरिनेट करके रखा नहीं था, अभी लाया और साथ में मैंने इसको मैरिनेट करके तैयार कर लिया। अगर आप इसको 20-25 मिनट के लिए फ्रीजर में लगा देते तो ये पानी नहीं छोड़ती ऐसे। तो अभी हम इसको पलटी करेंगे पीसेस को, और इसको ड्राई भी करेंगे, रोस्ट करेंगे बिल्कुल।
यह होगी पलटी और अब हम इसको फिर दोबारा वहीं पे रख देंगे माइक्रोवेव के अंदर, ऐसे ही जैसे पहले रखा था। और अब हम लगाएंगे इसमें ग्रिल मोड। ग्रिल मैंने 10 मिनट का टाइम देके स्टार्ट किया है, लेकिन मैं पाँच या छः मिनट के अंदर इसको चेक करूँगा कि मेरी फ़िश तैयार हो गई, क्योंकि फ़िश को इतना टाइम नहीं लगेगा। पंद्रह मिनट में फ़िश आपकी रेडी हो जाती है। तो आप देख रहे हो कि माइक्रोवेव अब बिल्कुल चल पड़ा और अंदर से बिल्कुल लाल हुआ पड़ा है। और अब हमारा टाइम भी कंप्लीट हो गया था, पाँच छः मिनट में मैंने बंद कर दिया। अब चेक करते हैं कि कैसी बनी मेरी फ़िश। आप देख सकते हो कि फ़िश बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अब हम इसको प्लेट करके देखेंगे, प्लेट में डालेंगे और बिल्कुल देखकर मज़ा आ रहा है फ़िश को और बढ़िया बनी है दोस्तों। ये बिना ऑयल मैंने बनाई है फ़िश, इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाले नहीं डाले, जो घर पे नॉर्मल मसाले होते हैं हम लोग सब्ज़ी वगैरह में डालते हैं वही मसाले डाले मैंने नॉर्मल। तो काफ़ी अच्छा कलर आया है फ़िश पे। तो चलिए प्लेट करके देखते हैं इसको। प्लेट में डालकर अब हम इसको चेक करेंगे कि सॉफ्ट फ़िश सॉफ्ट है और क्रिस्पी भी है। आप देख सकते हो कलर भी चेंज हो गया, बिल्कुल ब्राउन हो गया इसका कलर और फ़िश भी एकदम रेडी है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका सभी का धन्यवाद। Thank you so much.